हाई गाइज वाट्स अब थांक ये पर स्टॉपिंग भाई आप देख रहें दाट कॉल गॉल आज का जो वीडियो इसकी पार्ट री ओफ डॉटर अर्थ का लिप एंड चीक टिंग तो इनका जो फॉर्स्ट लॉंच था मैंने अपने पार्ट वन में सारे स्वाच बताये थे उसे मैं लिंक कर देंगी आई बट्ल बे इसकेंड पार्ट हैड ओल दी रेड शेज तो इन्ह बताया था सो उसे भी मैं लिंक कर दूंगा या बट्न पर नाव लास्ट यरी इन्होर ने यह जो न्यूड शेज का रेंज है वो लॉंच किया था और मैंने खरीट बिया था पर देन मैंने वीडियो बनाना ही डिसकंटिन्यो कर दिया था तो पर मुझे बनाना था क्योंकि तो मुझे इससे कंटीन्यो करना था तो येस टुड़े आइम स्वाचिंग ओल दी फाइव शेज तो अचली यह ने चार शेज लॉंच कि ए एक और कॉपी नियूड करके जो शेड है वो फॉर्स पार्ट में उनका है पर मैं पांचों को इस वीडियो में बताने वाली हूं इस वीडियो को एंग तक देखेगा क्योंकि मैंने लिप स्वाचिस, हैंड स्वाचिस, रिव्यू, सब कुछ मैंने इस वीडियो में डाल दिया है तो आपके लिए काफी हेल्फुल होगा यहां पर मेरा जो फांडेशन का शेड है इस इनसी 30 अड मेबलीन का शेड है इस 128 तो बहुत लोगों को डाउट होता है क्योंकि स्किन टोन के उपर वो पता चलता है राइट की शेड कैसा लगेगा तो यह जस आपके लिए इस आपके लिए अगरों के लिए अगरों का शेड है जाट की शेड है गजए अगरों की शेड है इसलिए मैं इसे इसे सबसे पहले स्वाच किया यह कंप्लेटली कोरल नहीं है तो इसे सबसे पहले रेंज में लुप्स को और यह एक ऐसा न्यूड शेड है जो आपने चीक्स पर भी लगाओगे तो वो विजिबल होगा कॉफी न्यूड शेड इनके सबसे पहले रेंज में लौंच हुआ था यह बिलकुल भी कॉफी जैसा शेड तो नहीं है इसे हम कॉरल बोल सकते हैं काफी ओरेंजिश टिंट है यह बर्न ओरेंज टिंट आप बोल सकते हैं इसे फन ओरेंज शेड है बट बिलकुल भी कॉफी जैसा ब्राउन नहीं होगा सो मेक शौर की मतलब आप इससे मिसलीड ना हो जाए सिया थर्ड शेड इस कॉस्मिक न्यूड नाव यह आप देख सकते हैं मैंने नेल पेंट से काफी माच हो रहा है यह मरून और ब्राउन का मिक्स है सो अगर आपको एक डाकर शेड चाहिए न्यूड रेंज में यू कैन कम्प्लीटली गो फॉर देस वन बहुत ही अच्छा सा वाइन शेड जैसा है और ऐसा लगेगा भी नहीं कि अपने मेक अप लगा है बट इट गिवस नाइस टिंट यूर लिप्स डेजर्ट न्यूड एक ऐसा शेड है अगर जिसके लिए मुझे एक्जाम्पल देना हो तो मिट्टी के जो दिये होते हैं वो कैसे शेड के होता है या फिर जो घर में हमारे घड़ा होता है एक्जाक्टली वही शेड आई है अगर इसे अप डार्क लिप्लाइनर से लाइन कर दो तो कुछ बन सकता है वो बद फिर वो तिंट का पूरा कॉंसेप्ट ही चले जाता है और फॉर सम रीजन यह बहुत बॉची था मेरे लिप्स पर इनके ओपर तो मैंने दो वीडियो अल्रेडी बना ली है उनने मैं लिंक कर दूंगी ऑफकॉस तो आपको बहुत कम लेना है कम अप्लाई करना है और वो काफी जादा पिग्मेंट दे देगा यहां में थोड़ा जादा ले लिया था तो आप देख सकते हैं इसका पिग्मेंटेशन बहुत इसली ब्लेंडेबल है तो आप अपने चीक्स पर लिप्स पर इवन आइस पर इसे यूज कर सकते हैं फोर दे नाच्रल फ्लश अफ कलर इसमें इन ड्राइक ना करे लिप्स को इसले इसके अंदर आलमंड ओल शिया बटर मोरिंगा और प्लांट बेस्ट वैक्स है बीज वैक्स नहीं है इसले हंड़िड परसंट वीगन है अब देख सकत और अलग लगेगा मेरे टॉप थ्री शेज तो कॉरल न्यूड कॉस्मिक न्यूड और डिजर्ट न्यूड है ग्लेशल न्यूड मुझे बिलकुल पसंद नहीं आया अल इन आल यू कैन डेफिनेटली गो फॉर इस तिंट प्राइस के साब से यह कॉंटिटी ठीक ही ठाग ह है तो यह 4 आट 5 दिस्क्रिप्शिन बोक्स में बाकी के सारे टीटेश मेंचन होंगे तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा लेट मी नो यह फेवरेट शेड कॉमें सेक्शन में अगर आपको कोई और वीडियो रिक्वेस्ट है आपकी कोई तो आप मुझे कॉमेंस कर दो आपको को कि तो आपको कोई तो आपको कोई यह वीडियों के लगा है यह को यह वो हुआ है कि बाझ कॉमेंस के बाखको काई।